Hello everyone, mentor 365 YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं Saurabh Yadav, D triple S B T G T math science selected. आज आपके साथ डिस्कस करूंगा कि रीजनिंग में आपको 20 में से 20 नंबर कैसे लेने हैं, क्योंकि रीजनिंग एक ऐसा पार्ट है जो सबको लगता है कि मुझे आता है, लेकिन इसमें 100% एक्यूरेसी नहीं आ पाती। दूसरा, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कम टाइम में आपको 20 नंबर दिला सकता है। बाकी सब्जेक्ट्स की मैं बात करूं, इंग्लिश में तो बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा तब 20 में से 20 आएंगे, जीके में भी बहुत पढ़ना पड़ेगा, लेकिन रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप कम पढ़ोगे तो ज़्यादा आउटपुट आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे सिलेबस क्या कुछ रहता है, क्या बुक्स है। उससे पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है, जो भी बच्चे dsssb की तैयारी कर रहे हैं, general Paper 1 के लिए एप्लीकेशन में बैच है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। जबरदस्त तरीके से गाइडेंस बैच रहने वाला है। देखो भाई, रीजनिंग आपको करनी है 20 क्वेश्चन, और रीजनिंग 20 क्वेश्चन के लिए आपको टाइम मिलेगा 15 मिनट। अगर सेक्शनल आप मैनेज करके चल रहे हो तो 15 मिनट ही मिलेंगी आपको रीजनिंग के लिए, क्योंकि 20 मिनट आपको मैथ के लिए चाहिए, 35 मिनट हिंदी के लिए चाहिए, जीके के लिए अगर मैं 5-5 मिनट भी बात मैं करूँ 45 मिनट होगी, 8 मिनट इंग्लिश के लिए चाहिए, लगभग 53 से 54 मिनट में आपका पेपर 1 हो जाना चाहिए। मैं ऑलरेडी बता चुका हूं एक वीडियो में, टाइम मैनेजमेंट की वीडियो जाके देख लेना dsssb exam playlist में, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की। अब रीजनिंग के अंदर क्या रहने वाला है 15 मिनट की, एक बार थोड़ा सा ध्यान से देख लेते हैं, थोड़ा सा ध्यान से देख लेते हैं कि भाई रीजनिंग में क्या रहने वाला है। देखो, सबसे पहला चीज एक समझ लो, जो एसएससी फील्ड के बच्चे हैं, जो एसएससी में रीजनिंग पूछी जाती है वैसा नहीं रहेगा, क्योंकि यहां पे 4 से 5 क्वेश्चन आपका थोड़ा सा बैंकिंग लेवल को टच करेंगे। चाहे मैं सिटिंग अरेंजमेंट की बात करूं, चाहे इनइक्वालिटी की बात करूं, थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर मॉक के ऊपर फोकस करना है। प्रीवियस ईयर मॉक बोले तो प्रीवियस ईयर मॉक बोले तो dsssb के सेक्शनल मॉक लगाने हैं रीजनिंग के, जो पहले आ चुके हैं। ये आपको टेस्ट बुक एप्लीकेशन से मिल जाएंगे। अगर अभी तक नहीं लिए हैं तो M365 coupon code आप यूज कर सकते हैं, बढ़िया तरीके से आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। दूसरी चीज आपको क्या मिलेगी इसके अंदर कि भाई जब आप प्रीवियस ईयर सेक्शनल मॉक लगाओगे तो आपको ऐसे हताश निराश नहीं होना कि 5 नंबर आ रहे, 10 आ रहे, कितने भी नंबर आ रहे हो, आपको 15 मिनट में 20 क्वेश्चन करने की कोशिश करिए। 15 मिनट में जितने नंबर आ रहे हैं बहुत बढ़िया। उसके बाद आपको देखना है कि मेरे कौन से टॉपिक्स में तो टाइम ज्यादा लग रहा है। तो दो तरह के आपके टॉपिक निकल के आ जाएंगे। एक तो आ जाएंगे जो टॉपिक बहुत बढ़िया है, जिनमें टाइम भी ज्यादा नहीं लग रहा और एक्यूरेसी भी 100% है। एक आएंगे टॉपिक जिनमें टाइम ज्यादा लग रहा है।
है ना, टाइम ज्यादा ले रहा है, टाइम टेकिंग, सॉल्यूशन में टाइम ज्यादा लग रहा है। और एक आएंगे वीक टॉपिक जो आपसे सोल्व ही नहीं हो रहे क्वेश्चन। तो इन वीक टॉपिक को तो क्या करना है, Youtube से एक बार देख के नोट्स बना लेना, किसी भी टीचर से देख लेना। इवन कोचिंग सेंटर है आपके, अरुण सर हैं, पीयूष वसने सर हैं, विक्रमजीत सर हैं, बहुत सारे टीचर हैं एसएससी के फील्ड में जो वीडियो बनाते हैं, तो आप उनकी वीडियो देखोगे तो बहुत हेल्प मिलेगी। वीक टॉपिक को देख के नोट्स बना के प्रैक्टिस कर लेना, और जो टॉपिक टाइम टेकन है हर टॉपिक के ऊपर 200 क्वेश्चन लगा देना, कम से कम 200 क्वेश्चन। और यहां पे भी वीक टॉपिक पे आपको 200 क्वेश्चन लगाने हैं। जो स्ट्रॉन्ग टॉपिक है उनको स्किप करके चलना। 10 दिन ये काम करोगे, डेली 2 सेक्शनल मॉक लगाओ, और जो वीक टॉपिक और टाइम टेकिंग टॉपिक आए डेली का एक टॉपिक निपटा दो। मैं कह रहा हूं 10 दिन के अंदर आप 100% एक्यूरेसी की तरफ बढ़ रहे होगे। किसी को 10 दिन हो सकता है, किसी को 15 दिन भी लगे, लेकिन ये एकमात्र इलाज है रीजनिंग का। जड़ से अगर आपको रीजनिंग को खत्म करना है कि भाई 15 मिनट में 20 में से 20 सही करूं ही करूं, तो यही तरीका है। दूसरा, dsssb के ही प्रीवियस ईयर पे विश्वास रखना। जब तक पेपर में बैठने से पहले पेपर 1 के 30 से 40 मॉक पेपर 1 के और लगभग 50-50 सेक्शनल मॉक हर टॉपिक के, चाहे रीजनिंग हो, जीएस हो, इंग्लिश हो, मैथ हो, सेक्शनल मॉक आप टेक्स्ट बुक से नहीं लगाओगे आपका उद्धार नहीं होने वाला है। चाहे कहीं से भी लगा लो, सेक्शनल मॉक जरूर लगा के जाना, ठीक है। तो एक छोटी सी गाइडेंस वीडियो थी रीजनिंग के ऊपर, ऐसे ही हम और वीडियो भी लाते रहेंगे, तो जुड़े रहे mentor 365 परिवार के साथ। और जो बैच से जुड़ना चाहते हैं एप्लीकेशन में बैच अवेलेबल है। Thank you, bye bye, take care, have a nice day. Thank you.